Sex tablet लेने के पहले यह बातें जरूर जान ले, इसके बारे में बातचीत करने वाला हूं। Sex tablet how to take, sex ki dava लेनी कैसी है। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूं। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, अकोला यहाँ पिछले सैंतीस साल से प्रैक्टिस कर रहा हूं। आजकल sex tablet बहुत ही इजीली available है। सेक्स टॉनिक या sex tablet या सेक्स पावर की दवा, ऐसे लोग उसको पुकारते हैं। और एलोपैथी में sex tablet ऐसा बोला तो फिर सामने क्या आता है, sildenafil, tadalafil, ये दवाई सामने आती है। sildenafil ये जो दवाई है, ये दवाई कैसी लेना चाहिए, तो ये दवाई आती है 50 मिलीग्राम, 100 मिलीग्राम, ज़्यादातर, और 25 में भी आती है, 25, 50 और 100। यूजुअली हम चालू करते हैं 50 मिलीग्राम से, 50 टैबलेट में छोटी वाली। और ये गोली आपने दो ढाई घंटा पहले, सेक्स करने के दो ढाई घंटा पहले लेना जरूरी है। भूखे पेट लेते हैं तो जल्दी उसका असर आएगा, पानी के साथ में लेना है। ये दवाई जो है, ये गोली जो है ना, ये ठंडी जगह पे रखना है, not necessarily मतलब ऐसा नहीं कि फ्रीज में रखना, ठंडी जगह पे बॉटल पैक में रखने का है। और ये दवाई लेने के बाद में दो ढाई घंटे के बाद में लिंग में कठोरता आती है। मगर ये दवाई लेने के बाद में यदि आप कहीं चले गए, घूमने चले गए, हॉरर मूवी देखा, सस्पेंस मूवी देखा, अपना मन कहीं लगा लिया इधर उधर, तो फिर ये दवाई काम में आएंगी नहीं। वैसे अपना दिमाग यदि शांत नहीं है, क्योंकि दिमाग में सेक्स के विचार आना जरूरी है, ये दिमाग ही शांत नहीं है, दिमाग में किसी के साथ में आपका झगड़ा हो चुका है, पति पत्नी में झंझट हो चुकी है, बहुत ज़्यादा टेंशन है, स्ट्रेस है, आर्थिक फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, किसके साथ में झगड़ा हुआ है, बिजनेस के प्रॉब्लम है, थक गए हैं, मतलब ऐसा समझो दिमाग है, तो दिमाग में सेक्स के विचार आएंगे नहीं, और सेक्स के विचार आएंगे नहीं तो वो मैसेजेस पेनिस में, लिंग में जाएंगे नहीं, और मैसेजेस लिंग में जाएंगे नहीं तो नाइट्रिक ऑक्साइड सिक्रेशन होगा नहीं, क्योंकि ये दवाई नाइट्रिक ऑक्साइड का कार्यक्रम, उसका मेटाबॉलिज्म, उसके ऊपर असर करती है। तो ये दवाई का असर आने के लिए सेक्स एक्साइटमेंट, सेक्स के विचार आना जरूरी है। वो यदि विचार नहीं है तो टेंशन आएगा नहीं। दुनिया में आज ऐसी कोई भी दवा निकली नहीं है, कोई भी नहीं है, एलोपैथी में भी कोई भी नहीं है कि आपने गोली खा लिया और इरेक्शन आ गया। नहीं, ये दवाई खा के ऐसा नहीं है कि तुरंत इरेक्शन आ जाएगा, दवाई खाने के बाद में भी इरेक्शन नहीं आएगा, क्योंकि सेक्स के विचार आना जरूरी है।
ये दवाई से जिनको हार्ट का प्रॉब्लम है, हार्ट अटैक आया हुआ है, उसकी दवाइयाँ चालू है, नाइट्रेट्स स्पेशली, ब्लड प्रेशर की दवाई चालू है, तो ये लोगों ने ये sildenafil लेनी नहीं चाहिए। वैसे जिनको आंखों का प्रॉब्लम है, रेटिनल प्रॉब्लम है, ये आंख के ऊपर बुरा असर करते नहीं लेना चाहिए। ये दवाई से एसिडिटी होती है, बॉडी एक्सपेंस होते हैं, बहुत दर्द होता है बॉडी में, सर दर्द होता है, तो जिनको ज़्यादा रिएक्शन आती है लोगों ने दवा नहीं लेना चाहिए या नहीं रिएक्शन आना चाहिए, मतलब रिएक्शन नहीं आना चाहिए, इसलिए पहले से उसके जो एंटीडोट है वो ले लिया तो बाद में फिर उसके साइड इफेक्ट्स नहीं होंगे। साइड इफेक्ट्स नहीं आना चाहिए, इसलिए मैं क्या करता हूँ, मैं पहले ही साइड इफेक्ट्स के दवाई पहले दे देता हूँ इसके साथ साथ, ताकि साइड इफेक्ट ही नहीं आएंगे। तो ये दवाई जो है वो दो ढाई घंटा पहले भूखे पेट पानी के साथ में लेना है और बाद में दिमाग शांत रखना है, रोमांटिक बातें करो, रिलैक्स रहो, झंझट झगड़ा डिबेट वगैरह नहीं करना है, तो बहुत अच्छा इरेक्शन आ जाएगा। tadalafil 10 और 20 मिलीग्राम में मिलती है और tadalafil का एक्शन थोड़ा सा थोड़ा कम है sildenafil से और उसके रिएक्शंस भी कम है। उसके बारे में मैं और कहीं दूसरे वीडियो में बात करूंगा। अभी तक इतना ही कि sildenafil मतलब जिसको Viagra नाम से पुकारते हैं, तो वो गोली अपने खाना है, मगर ये साइड इफेक्ट ध्यान में रखते हुए। कभी-कभी ऐसा होता है कि साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा आ सकते हैं, हार्ट अटैक आया हुआ, नाइट्रेट्स की गोली चालू है, वो ब्लड प्रेशर कम करेगी, ये दवाई खा लिया तो ये भी ब्लड प्रेशर कम करेगी और एकदम खटाक से ब्लड प्रेशर नीचे आ जाएगा, आदमी के जान को खतरा हो सकता है। तो ये सब जानते हुए आपको sildenafil लेनी है और आपने आपके Sexologist से या Psychiatrist से कंसल्ट किया बहुत ही अच्छा है। हम ऑनलाइन available है सलाह देने के लिए लोगों को, आप हमें संपर्क कर सकते हैं, पूछ सकते हैं आपको कोई तकलीफ है तो ऑनलाइन वीडियो ऑडियो कॉल से हम लोगों को एडवाइस देते रहते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर आपके व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर, आपके आ, सभी ग्रुप्स के ऊपर, मतलब फेसबुक ग्रुप है और कहीं भी आप शेयर करो ताकि लोगों को सही जानकारी मिलेगी और लोगों का सेक्स लाइफ अच्छा होगा। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.